हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel free education by Pkmehta में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं percentage यानी कि प्रतिशत से मिलते जुलते प्रश्नों के बारे में। जैसा कि मैंने एक प्रश्न लिया हुआ है कि 50 का 40% का 40% क्या होगा। फिर समझेंगे कि 50 का 40% का 40% क्या होगा। आपके कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं 8, 10, 20 और 24। तो ऐसे प्रश्नों को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे एज ए ट्रिक, तो समझेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे का, किसका, का। यहाँ पे एक शब्द है का, तो का का मतलब होता है सिंपली आप गुना। का का मतलब कितना होता है, गुना। तो बोल रहा है आपसे कि 50 का 40% और एक चीज़ और समझेंगे आप लोग, percentage यानी कि प्रतिशत का मतलब ही होता है आपका 100। कितना, 100। जहाँ भी परसेंट की बात करें तो सिंपली आप 100 समझेंगे, नहीं 100 की बात कर रहा है। क्लियर है। वही एक दो ट्रिक और मैं बताऊं अगर कि अगर आप यहाँ पे क्या है, ये भिन्न नहीं है, कोई संख्या हुआ है, यानी कोई डिजिट को भिन्न में बदलना हो यानी कि percentage में। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कोई भिन्न है आपका एक बटे में दो, अगर आपको भिन्न को प्रतिशत में बदलना हो तो सिंपली आप 100 से करेंगे क्या, गुना। 100 से करेंगे गुना, यानी कि एक बटा दो को अगर हम प्रतिशत की बात करें तो क्या होगा, 50%। ठीक है। वहीं अगर हम बात करें 2 का प्रतिशत में तो इसमें क्या करेंगे, एक बटा सौ से करेंगे गुना हम लोग। क्लियर है। चलिए हम उतना नहीं जाएंगे अभी फिलहाल, हम लोग चलते हैं प्रश्न में। प्रश्न है कि 50 का 40% का 40% क्या होगा। तो मैंने बोला का का मतलब क्या होता है, गुना। तो सिंपली आप करेंगे 50 का है तो गुना 40% है, तो 40% है। और मैंने बोला यहाँ पे 40% इसको बदलेंगे भिन्न में, यानी प्रतिशत का मतलब ही होता है 100। तो सिंपली आप क्या करेंगे, बटे में करेंगे 100 से भाग। ठीक है। फिर यहाँ पे क्या बोल रहा है, का 40% तो फिर गुना, फिर 40% की बात करें तो 40 बटे में करेंगे कितना हम लोग, 100। इसको करेंगे सॉल्व। जब सॉल्व करेंगे एक जीरो से एक जीरो कटेगा आपका, फिर एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। यहीं पे मैं ख़त्म करता हूँ। यहाँ पे एक जीरो से एक जीरो कटेगा और पाँच से कटेगा पाँच एक कम पाँच, पाँच दूनी दस। फिर दो से करेंगे दो एक कम दो, दो दूनी चार। तो आप देख पा रहे हैं कि पूरा का पूरा कट गया है और ऊपर में क्या बचा आपका 4 और यहाँ बचा है 2। तो 4 और 2 का बस multiply करेंगे तो आएगा आप कितना आपका 8। बटे में कुछ नहीं बचा है, इसलिए आपका आंसर क्या होगा, एट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आएगा। देखते हैं हम अगला प्रश्न। तो हमारा अगला प्रश्न है कि फोर बाई थ्री का साठ प्रतिशत का अस्सी प्रतिशत क्या होगा। तो मैंने बोला का का मतलब होता है गुना, जो भी संख्या है लिखेंगे फोर बाई थ्री गुना करेंगे, साठ है तो साठ, प्रतिशत दिया हुआ है तो बटे में करेंगे सौ, फिर का है तो फिर गुना, अस्सी प्रतिशत की बात कर तो अस्सी बटे में सौ, और इसको सॉल्व करेंगे, एक जीरो से एक जीरो कट करेंगे, एक जीरो से एक जीरो कट करेंगे, यहाँ तक में कोई दिक्कत नहीं। चार से करेंगे चार एक कम चार, और पच्चीस बार में कट जाएगा, पच्चीस चौका एक सौ। यहाँ भी आप देख पा रहे हैं तीन एक कम तीन, तीन दूने होता है आपका छः। अब जो है आपका नहीं कटेगा, नहीं कटेगा तो क्या करेंगे, आपस में गुना करेंगे। आठ दूनी कितना होता है आपका सोलह बटे में पच्चीस और एक कम यानी कि पच्चीस, तो आपका आंसर क्या होगा सोलह बटे में पच्चीस। यही आपका क्या होगा आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो हमारा अगला प्रश्न है कि जीरो पॉइंट टू फाइव का फोर्टी परसेंट का फिफ्टी परसेंट क्या होगा। तो सबसे पहले इसको भिन्न दशमलव में है, इसको आप बदलेंगे भिन्न में। तो भिन्न में बदलने के लिए दशमलव को उड़ाते हैं और दशमलव के बदले में क्या करते हैं, बटे में एक करते हैं, दशमलव के सामने एक, दशमलव के बदले में एक, और दशमलव के बाद कितने अंक है दो अंक, तो सिंपली आप दो जीरो बैठाएंगे, हो गया भिन्न। तो पच्चीस से कम पच्चीस चौका एक सौ, यानी कि जीरो पॉइंट टू फाइव का मतलब क्या होता है आपका वन बाई फोर। का का मतलब गुना चालीस बटे में एक सौ, फिर का का मतलब गुना पचास बटे में एक सौ, तो पचास से आपका दो बार में कट जाएगा हमारा, और एक जीरो से एक जीरो कट करेंगे, चार से कर दो दूनी चार, दो पंचे दस, ये भी कट जाएगा आपका, दो से करेंगे दो एक कम दो, ये भी कट जाएगा, तो आपका बचेगा ऊपर में एक, बटे में कितना बचेगा चार पंचे बीस, यही क्या होगा आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग जो है ये वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक तो करना ही बनेगा, और लाइक के साथ साथ आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं हम अगले वीडियो में।